Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो, हम लोग बात करने वाले पार्ट वन में कि सर निफ्टी क्या कल ही बड़ा ट्रेंड कर देगा, क्योंकि सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट रह चुके हैं ट्वेंटी थाउजेंड के। ओके, तो क्या सर कल ही निफ्टी चला जाएगा? ठीक है, वो डिस्कस करेंगे इंट्राडे स्टॉक एंड आप लोगों की क्वेरीज। ओके, चलिए फटाफट आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखो, शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझना कि निफ्टी जो मोमेंटम करा है बहुत सॉलिड है, वो अभी रिलायंस की वजह से करा है। और रिलायंस की कल कुछ I think, uh, कुछ स्पेशल ट्रेडिंग भी है, प्री ट्रेडिंग, ठीक है, वो स्टॉक एक डील इनसे डीमर्ज होने वाला है, ठीक है, जियो फाइनेंस। तो अगर आप यहाँ पे ऑप्शन, अ, निफ्टी के ऑप्शन चेन डेटा देखोगे, ठीक है, तो 19,800 पे सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पे बिल्डअप होता हुआ दिखाई दिया है। उसके बाद पूरा ब्लू स्काई जोन है और निफ्टी ने उसी के ऊपर क्लोजिंग दी है, यानी कि proper blue sky zone. Okay, और मैंने आपको बताया था कि डाउ जोन्स भी यहाँ पे ब्लू स्काई जोन में चला गया है। आज डाउ जोन्स देखोगे तो 160 पॉइंट्स प्लस है, 150, 160। ओके, तो सी मार्केट अब थोड़ा समझना भी, ये ओवरबॉट जोन में जा रहा है स्लो एंड स्टेडीली, यानी कि यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अब मे बी एक राउंड लेवल को टच करके प्रॉफिट बुकिंग आए, ठीक है, या 19,955 लेवल को टच करके प्रॉफिट बुकिंग आए। तो मैं आपसे ये बोलना चाहूंगा कि अभी अगर किसी का निफ्टी का फ्यूचर्स है लॉन्ग टर्म के लिए या बल्क में अभी लिया है तो थोड़ा केयरफुल रहना, आपको टाइम आ चुका है, ठीक है, थोड़ा ध्यान रखना, ये आपको केयरफुल अभी रहना जरूर है। I am sure भाई मेरे ग्रुप में भी है, इसकी वजह से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि किसी के पास अगर फ्यूचर्स व्यूचर्स है, ठीक है, तो अभी टाइम आ चुका है आप लोगों का। सिर्फ एक लेवल बचा है जो शायद मे बी ट्वेंटी थाउजेंड, वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अब करना क्या चाहिए सर कल? देखो मार्केट अगर कल स्टील गैप अप ओपन हुआ, ठीक है, तो मेरे हिसाब से वापस ऊपर जा सकता है। अगर आप देखोगे पुट कॉल रेशियो इतना ओवरबॉट भी नहीं है, ठीक है, तो प्रॉफिट बुकिंग ऊपर के लेवल से आने का चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। ओके, और आज लास्ट मोमेंट पे ब्रेकआउट दिया है। आज अगर निफ्टी को पॉज होना हो तो हो जाता, ठीक है, लास्ट मोमेंट पे ब्रेकआउट दिया है। देखो थोड़ा आप सुनना ध्यान से, मैं फटाफट कंप्लीट कर दूंगा। आज की जो कैंडल बन रही थी ना, मतलब लास्ट वन आवर के पहले, वो कैसी बन रही थी देखो, यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉज कैंडल है, ये वाली, एक दिन पहले similar kind of pause candle यहाँ पे बन रही थी, यानी कि एक डबल टॉप जैसा बन रहा था जो बता रहा था कि शायद मैं यहां से गिरूंगा। ऐसी कैंडल आखिरी एक घंटे पहले बन रही थी। आखिरी एक घंटे में क्या हुआ, जो रिकवरी आई वो इसके ऊपर क्लोजिंग दिलवाने की कोशिश की, ठीक है, इसके ऊपर दिलवाने की कोशिश की, तो थोड़ा ट्रेंड बुलिश होने की मोड पे आ चुका है निफ्टी। तो मेरे हिसाब से आपको कल क्या करना चाहिए, गैप अप ओपन हो गया, सपोर्ट पे हम लोग खरीदेंगे, सपोर्ट हो, सपोर्ट में आपको बता देता हूँ चार्ट पे, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा पाँच मिनट की कैंडल ले लेते हैं। सी यहाँ पे 19780 से लेके 19800 के बीच में यहाँ पे एक सपोर्ट है। ओके, अगर गैप अप ओपन हुआ, थोड़ा फॉल के यहाँ पे आता है, हम लोग खरीदने की कोशिश करेंगे वापस 19900 या 19950, ठीक है, वहां तक के टारगेट हो सकते हैं। तो यहाँ पे खरीदेंगे, स्टॉप लॉस होना चाहिए आपका ये लेवल के नीचे 19740 के नीचे, ठीक है, और ऊपर ब्लू स्काई जोन हो जाता है। अगर स्टेबल ओपन हुआ, ठीक है, आज का हाई क्रॉस किया और कम से कम 15 मिनट सस्टेन किया तो फिर हम लोग वापस एंट्री करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और आपके टारगेट वापस कम से कम 50-60 पॉइंट के होने चाहिए, यानी कि 19850 को ब्रेक करता है, सस्टेन करता है तो उन्नीस नौ सौ, उन्नीस नौ सौ चालीस तक के आपके टारगेट हो सकते हैं। क्लियर? लेकिन अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो फिर ये वापस कंफ्यूज कर देगा हम लोगों को। आई बात समझ में? ये कंफ्यूज कर देगा, यानी कि एक रेंज में रहेगा। ओके, और रेंज कितनी हो सकती है? उन्नीस सात सौ लेके उन्नीस नौ सौ के बीच में यहाँ पे एक रेंज रह सकती है, जिसके बीच में एक्सपायरी हो सकती है अगर गैप डाउन ओपन हुआ। अब गैप डाउन यानी कि कोई भी लेवल हो सकता है, उन्नीस आठ सौ हो सकता है, उन्नीस सात सौ अस्सी हो सकते हैं, उसके बीच में कहीं पे घूमता रहेगा ये। ओके, तो अगर ऊपर जाना है निफ्टी को कंपलसरी थोड़ा बहुत गैप अप ओपन होना होगा। अगर कोई अच्छा ब्लू स्काई जोन में जाना है तो गैप अप ओपन होना होगा। यहाँ पे ऐसे ही दम नहीं तोड़ सकता निफ्टी, ठीक है। अगर आप गिफ्ट निफ्टी देखने जाए तो ऑलमोस्ट स्टेबल है, तीन पॉइंट, ठीक है, ऑलमोस्ट स्टेबल है। तो कल निफ्टी गैप अप ओपन होगा कि नहीं वो शायद रिलायंस के में, रिलायंस के हाथ में हो सकता है, ठीक है। अगर रिलायंस कुछ गैप अप वैप अप हो गया या अच्छा ट्रेंड स्टार्ट हो गया तो शायद निफ्टी गैप अप ओपन हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग सपोर्ट पे खरीदेंगे, बस उतना ध्यान में रखिएगा। क्लियर बात है? तो ये हो जाता है कल का लॉजिक। सेम चीजें मैं बस बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी ने इनर कैंडल बनाई है, ठीक है। बैंक निफ्टी नीचे के लेवल से जो सपोर्ट बना था वो काफी सॉलिड था। अब थोड़ा सुनना ध्यान से, बैंक निफ्टी का बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है वो है 45,800, जहां से ये फिसला था, जहां से बड़ा फॉल आया था। अब अगर ये गैप अप ओपन हुआ तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस करेगा, थोड़ा फॉल कर लेगा, ठीक है। वापस ये 45,600 के आसपास आएगा, वापस सपोर्ट लेके वापस अगर ये ब्रेक किया तो बड़ी मोमेंटम आ सकती है। यानी कि कल सेकेंड हाफ में, सुनो, कल सेकेंड हाफ में अगर ये 45,800 ब्रेक किया तो बड़ा ट्रेंड आ सकता है, फिर ये 46,000 तक चला जाएगा। आई बात समझ में? तो हम लोग फर्स्ट हाफ में अगर 45,800 टेस्ट करेंगे तो प्रॉफिट बुकिंग करने का सोचेंगे हम लोग, ठीक है। एंट्री नहीं करेंगे, भले 45,800 ब्रेक करे या 900 ब्रेक करे, हम लोग नहीं ट्रेड करेंगे। आई बात समझ में? बस इतना ही आप लोगों को फोकस करना है।
ओके एंड अगर ये स्टेबल ओपन हुआ, मान लो स्टेबल ओपन हुआ, ठीक है, तो जैसे कि बोला फोर्टी फाइव एट हंड्रेड जाएगा वापस प्रॉफिट बुकिंग। एंड अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो वापस ये रेंज के बीच में फंस जाएगा और इसको ब्रेकआउट करने के लिए वापस यहाँ से ऊपर जाना पड़ेगा और हम लोग शॉर्ट करेंगे ये लेवल के नीचे, ठीक है, जहाँ पे इसने सस्टेन किया है और लेवल का अमाउंट है फोर्टी फाइव थ्री हंड्रेड, तो फोर्टी फाइव थ्री हंड्रेड के नीचे हम लोग सेल करेंगे, फोर्टी फाइव एट हंड्रेड के ऊपर हम लोग खरीदारी करेंगे बाइंग साइड पे, ठीक है, लेकिन वो कब, सेकेंड हाफ में, upside second half, down side तो कभी भी हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो बस इतना ध्यान में रखना, निफ्टी ब्रेकआउट के लिए रेडी हो चुका है। हालांकि बैंक निफ्टी में सपोर्ट नहीं आ रहा, मतलब स्ट्रेंथ नहीं आ रही ब्रेकआउट की, लेकिन निफ्टी में आती हुई दिखाई दे ड्यू टू रिलायंस। चलिए फटाफट बात करते हैं यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक। कल का सबसे पहला इंट्राडे है Bajaj Finance. Bajaj Finance देखोगे इसने एक अच्छी खासी रेंज ब्रेक की है यहाँ पे, ठीक है, सेवन सिक्स जीरो जीरो सात हज़ार छः सौ को ब्रेक कर दी, स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, एक से डेढ़ परसेंट के लिए स्टॉक को ट्रेड किया जा सकता है, लेकिन लेवल का वेट करना, अगर ब्रेक करता है दो पाँच मिनट सस्टेन करता है ध्यान हम लोग ट्रेड करेंगे। कैनेरा बैंक, कैनेरा बैंक भी अच्छी मोमेंटम में है, 340 के ऊपर ही खरीदेंगे। 340 अगर ब्रेक करता है तो 343, 344 तक जा सकता है। इसके भी रिजल्ट आने वाला है और काफ़ी कंपनी के रिजल्ट अच्छा है बैंक के, तो मैं भी शायद ये अच्छा मोमेंटम कर सकते हैं, तो इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पे रखेगा। तीसरा हो जाता है इंडिगो। अब देखो सुनो ध्यान से, मार्केट में ऑप्शन इतना प्रॉपरली वर्क नहीं करता, तो ये जितने भी बता रहा हूँ सभी रिस्की है। ओके, ट्राई करना कैश सेगमेंट में ही ट्राई करना, ऑप्शन में घुसने की कोशिश मत करना। कैश सेगमेंट में एमआईएस में अगर ट्राई करना चाहते कर सकते हैं, लेकिन रिस्की है, सीरियस नोट पे स्ट्रॉन्ग रिस्की है, ठीक है। मार्केट में इतनी भी स्ट्रेंथ नहीं बन रही कि स्टॉक नेक्स्ट डे को ट्रेंड कंटिन्यू करे मोस्टली, ठीक है, तो बस उतना ध्यान में रखिएगा। इंडिगो अगर बात करनी चाहिए तो इंडिगो शायद ये ब्रेक कर सकता है, तो अगर मोमेंटम की सत्ताईस सात को ब्रेक किया तो स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, एक से डेढ़ परसेंट के लिए ट्रेड किया जा सकता है। एंड चौथा और आखिरी कैनफिन हो, एट ट्वेंटी फोर के ऊपर हम लोग खरीदारी करेंगे, एक से डेढ़ परसेंट का स्टॉप लॉस, एक से डेढ़ परसेंट तक के हमारे टारगेट, ठीक है, यानी कि 830, 835 तक जा सकता है और एक परसेंट का स्टॉप लॉस है अप्रोक्सीमेटली। आई बात समझ में, तो बस उतना ध्यान में रखिएगा। बाकी मार्केट में तो मोमेंटम अभी स्टिल ऑन है due to Reliance, due to IT stock या due to any other stocks, market में ट्रेंड है। एंड देखो ये वीडियो मस्ट वॉच जिसके पास भी पोर्टफोलियो है और लॉस 90% नहीं करना चाहते, तो ये 10 मिनट का वीडियो आपके लिए लाइफ चेंजिंग होगा। नया स्टॉक के साथ, नया स्टॉक भी दिया है। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।